हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस नए वीडियो में प्राचीन भारत के इतिहास में आज का टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता से जितने ऑब्जेक्टिव पॉइंट बनेंगे वो इस इस वीडियो में आज हम लोग कवर करेंगे। इससे पहले प्रागैतिहासिक काल से जितने सारे ऑब्जेक्टिव पॉइंट बने थे उसको कवर हम लोग कर चुके हैं। आज हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता की ओर आए हैं। नेक्स्ट जो कि दोस्तों यह पार्ट वन है, पार्ट टू सिंधु घाटी सभ्यता के बाद हम लोग करेंगे। उसके बाद हम लोग करेंगे प्राचीन धार्मिक आंदोलन। उसके बाद आएगा प्राचीन धार्मिक आंदोलन के बाद इस बौद्ध और जैन धर्म के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे मौर्य काल, गुप्त काल, ऐसे ही हम लोग प्राचीन इतिहास को कवर करेंगे। उसके बाद मध्यकालीन में आएंगे, मध्यकालीन के बाद आधुनिक में आएंगे। तो सीरी सीरियल बाई में हम लोग एक पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा होगा और आप लोग जैसा कमेंट करेंगे वैसा ही चलेगा। तो आइए हम बिना समय बर्बाद किए हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता, तो सिंधु घाटी सभ्यता जो कि भारत की सभ्यता है और विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यताओं में से एक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन के भी नाम से जानते हैं और हड़प्पा सभ्यता के भी नाम से जानते हैं। अब बात करें सिंधु घाटी सभ्यता का टाइमलाइन। सिंधु घाटी सभ्यता का टाइमलाइन सी फोर्टीन विधि से अगर कार्बन रेडियो फोर्टीन विधि से बात करें तो तेईस सौ पचास से लेकर सत्रह सौ पचास बीसी यानी ईसा पूर्व तक बताई गई है। अब बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल कितना है और विस्तृत कितना में ये है सिंधु घाटी सभ्यता। तो आइए यहाँ पे आप देखेंगे मैप के द्वारा हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि यह उत्तर है, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम। अब देखिए उत्तर में जो कि मांडा, मांडा दोस्तों कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, ठीक है, जम्मू कश्मीर। तो यहाँ पे मांडा, मांडा जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर जो कि उत्तर में मांडा से लेकर दक्षिण में महाराष्ट्र तक, महाराष्ट्र में जो कि दैमाबाद, दैमाबाद महाराष्ट्र में है। अब आते हैं पूरब, पूरब में आलमगीरपुर, आलमगीरपुर दोस्तों कहाँ है? जो कि यू, यूपी में है। यूपी में अगर आते हैं इधर पश्चिम में, तो पश्चिम में सुतकांगोडोर, सुतकोंडाडोर, सुतकांगोडोर से लेकर, सुतकांगोडोर कहाँ है दोस्तों है? बलूचिस्तान में है। तो अब आते हैं देखिए उत्तर से लेकर दक्षिण तक जो कि लंबाई की बात करें तो उत्तर से लेकर दक्षिण तक लंबाई 1400 किलोमीटर, 1400 किलोमीटर और पश्चिम से लेकर पूरब तक लंबाई 1600 किलोमीटर। तो इतने क्षेत्र दूरी में जो कि सिंधु घाटी सभ्यता विस्तृत है। अब आते हैं उत्तर में मांडा से लेकर जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में दायमाबाद यानी महाराष्ट्र तक है। पूरब में आलमगीरपुर से लेकर यानी यूपी से लेकर पश्चिम में सुतकांगो डोर तक यानी बलूचिस्तान तक फैला हुआ है। उत्तर, उत्तर से दक्षिण में 1400 किलोमीटर लंबाई और पूरब से पश्चिम तक देखेंगे तो 1600 किलोमीटर लंबाई है। ठीक है, 1600 किलोमीटर लंबाई तक सिंधु घाटी सभ्यता विस्तृत है। अब आते हैं महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव की ओर। सिंधु घाटी सभ्यता से कितने सारे ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं, तो आइए एक एक कर कर हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो पहला नंबर आप लोग देख रहे हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता प्रसिद्ध थी सुमेरियन नगर योजना हेतु। तो सुमेरियन सभ्यता के नाम से भी प्रसिद्ध थी और सुमेरियन नगर योजना हेतु के नाम से भी प्रसिद्ध थी, तो दोनों इक्वल ही हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता सुमेरियन सभ्यता के नाम से प्रसिद्ध थी। चलिए नेक्स्ट है, सिंधु घाटी के निवासियों की, आ, की मुख्य फसल क्या थी? तो सिंधु वासियों के मुख्य निवासियों की फसल की बात करें तो जौ और गेहूं था। जौ की बात करें तो जौ सिंधु वासियों ने सबसे पहले उपजाया था और खाने की बात करें तो गेहूं को सबसे पहले खाया था। यानी उपजाने के क्रम में सबसे पहले जौ और खाने के क्रम में गेहूं। आज भी दोस्तों जौ का पूजा पाठ में इस्तेमाल होता है और आप प्राचीन में देखेंगे तो उस समय भी सिंधु वासियों ने जौ का इस्तेमाल पूजा पाठ के लिए ही रखा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में सबसे पहले जानकारी दी थी तो कौन दी थी? चार्ल्स मैसन ने 1826 में हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी दी थी। चलिए नेक्स्ट है, खरोष्टी लिपि लिखी जाती थी। तो खरोष्टी लिपि किस कैसे लिखी जाती थी? तो दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी। तो आपके एग्जाम में bpsc शास्त्री में आप देखेंगे तो ऐसे पूछा हुआ है, दाएं से बाएं किस लिपि को लिखी जाती थी? तो खरोष्टी लिपि को लिखी जाती थी। ठीक है, ऐसे पूछा है, बाकी आप ऐसे ही याद रखें, खरोष्टी लिपि लिखी जाती है दाएं से बाएं।
चलिए नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि थी। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि चित्रात्मक थी। बाकी बहुत स्थल हैं वहां से भावचित्रात्मक लिपि मिले हुए हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का लिपि बहुत सारे ऐसे जगह हैं, बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहां से चित्रात्मक लिपि मिली हुई है, लेकिन बहुत ऐसे कम जगह हैं जहां से भावचित्रात्मक लिपि मिली हुई है। तो आप ऑप्शन जैसा रहेगा वैसे जाएंगे, ठीक है। तो भावचित्रात्मक लिपि मिली हुई है। चलिए, सिंधु घाटी सभ्यता थी, तो सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी? तो आदि ऐतिहासिक सभ्यता थी। अब आते हैं आदि ऐतिहासिक काल क्या है। तो आदि ऐतिहासिक काल उस काल को कहते हैं, जैसे मैं बात करें कि लिखित साक्ष्य मिले हुए हैं और पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले हुए हैं, लेकिन लिखित साक्ष्य को अभी तक पढ़ा नहीं गया है। जिस दिन पढ़ा जाएगा वो ऐतिहासिक काल में चला जाएगा। लेकिन जैसे मैं बात करें तो हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, इसको अभी तक पढ़ा नहीं गया है, तो उसको क्या कहते हैं? आदि ऐतिहासिक काल। और प्रागैतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा जाता है, और प्रागैतिहासिक काल और आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे, तो सर जॉन मार्शल थे। अब आता है बात पुरातात्विक विभाग के जनक कौन थे? तो पुरातात्विक विभाग के जनक अलेक्जेंडर कनिंघम थे। अलेक्जेंडर कनिंघम को जन्मदाता के रूप में माना जाता है पुरातात्विक विभाग के। और अब बात करते हैं कि जॉन मार्शल के नेतृत्व में, जॉन मार्शल जो कि पुरातात्विक विभाग के महानिदेशक के रूप में काम करते हैं, महानिदेशक इनको 1921 ईस्वी में बनाया जाता है। और इन्हीं के जॉन मार्शल के नेतृत्व में बहुत सारे लोग काम कर रहे थे। वहाँ उसमें से दो लोग थे, दयाराम सहनी और राखल दास बनर्जी। दयाराम सहनी द्वारा हड़प्पा की खोज की जाती है 1921 ईस्वी में। 1921 ईस्वी में हड़प्पा की खोज हुआ था और दयाराम सहनी द्वारा और राखल दास बनर्जी जी द्वारा 1922 ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खोज हुआ था। ठीक है, तो इतना सारे पॉइंट आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता क्या थी? हड़प्पा सभ्यता एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। हड़प्पा वासियों ने सबसे पहले टीन और तांबा को मिलाकर उन्होंने सबसे पहले कांस्य बनाया, इसलिए इसको कांस्य युगीन सभ्यता के रूप में भी जानते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता क्या थी? कांस्य युगीन सभ्यता थी। अब नेक्स्ट है, हड़प्पा के लोग अनभिज्ञ थे। तो किनसे अनभिज्ञ थे? तो लोहे से अनभिज्ञ थे, लोहे से अपरिचित थे, लोहे का वो लोग नहीं जानते थे लोहे क्या होता है। अब आते हैं स्वास्तिक चिन्ह देन है। तो स्वास्तिक चिन्ह किसका देन है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का स्वास्तिक चिन्ह देन है। तो स्वास्तिक चिन्ह दोस्तों धार्मिक यह चिन्ह है और सूर्य का उपासना, उपासना का यह चिन्ह माना जाता है। और आप देख, आप देखे होंगे जैसे गाड़ी वगैरह कोई भी सामान किनते हैं तो पंडित जी द्वारा यह स्वास्तिक चिन्ह, देखिए स्वास्तिक चिन्ह कैसे बनता है, ऐसे बनाया जाता है तो पंडित जी द्वारा ऐसे आप देखे होंगे अक्सर बनता है। तो स्वास्तिक चिन्ह किसका देन है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का देन है। चलिए नेक्स्ट है, हड़प्पा स्थित है। हड़प्पा कहाँ स्थित है? रावी नदी के बाएं तट पर हड़प्पा स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता का सर्वमान्य काल क्या है? तो सर्वमान्य काल पूछेगा दोस्तों तो 2500 से लेकर 1750 बीसी बताइएगा। यही अगर आपसे रेडियो सी फोर्टीन विधि द्वारा पूछेगा तो आप क्या बताइएगा? 2350 से लेकर 1750 बीसी यानी ईसा पूर्व तक बताइएगा, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। तो सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह लोथल के रूप में जाना जाता है और लोथल को दोस्तों मृतकों का टीला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मृतकों का टीला बोलते हैं। लोथल कहाँ स्थित है? तो गुजरात में स्थित है और गुजराती भाषा में लोथल को मृतकों का टीला बोलते हैं। और किस जिला में स्थित है? तो अहमदाबाद के लड़काना जिला में स्थित है, सॉरी अहमदाबाद में स्थित है और भोगवा नदी के किनारे स्थित है लोथल। और लोथल से दोस्तों तीन युगल समाधान मिले हैं और ऐसा कहा जाता है कि सती प्रथा का अनुमान लगाया जाता है। सती प्रथा क्या होता था? जैसे एक ही कब्र में दो पति और पत्नी को दफना दिया जाता था, तो ऐसा साक्ष्य था। लेकिन आगे चलकर आप पढ़ेंगे, आधुनिक में पढ़े होंगे तो राजा राम मोहन राय द्वारा जो कि सती प्रथा को अंत किया जाता है और ऐसे कुछ साक्ष्य मिले हैं। और लोथल से आप याद रख सकते हैं चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल से मिले हैं और रंगपुर से। दो ऐसे भारत में स्थल है जहाँ से चावल के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, मोहनजोदड़ो है। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो पाकिस्तान में स्थित है, ठीक है। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में स्थित है। और मोहनजोदड़ो को दोस्तों बोला जाता है प्रेतों का टीला और लोथल को क्या बोला जाता है गुजराती भाषा में? मृतकों का टीला। और मोहनजोदड़ो को प्रेतों का टीला बोला जाता है। और मोहनजोदड़ो से दोस्तों विशाल स्नानागार मिले हैं और मलेरिया होने का साक्ष्य भी मोहनजोदड़ो से मिले हैं। और अगर बात करें और साक्ष्य और साक्ष्य यहाँ से स्नानागार मिले हैं और सिंधु नदी के यह दाहिने ओर स्थित है मोहनजोदड़ो, ठीक है। तो इतने सारे पॉइंट है कि जो आप याद रख सकते हैं, ठीक है, मोहनजोदड़ो से। चलिए नेक्स्ट है नदियों के प्राचीन एवं नवीन नाम। तो उस समय नदी को प्राचीन में क्या बोला जाता था और अभी उसी नदी को क्या बोला जाता है, आइए कुछ नदी के नाम है इसको हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए विस्ता नदी, विस्ता नदी को बोला जाता है झेलम नदी आधुनिक नाम में। आइए अस, अश्विकिनी नदी, ठीक है, तो उसको चेनाब नदी बोला जाता है उसको। इसके बाद आते हैं विपाशा नदी, विपाशा नदी को व्यास नदी बोला जाता है। परुष्णी नदी, परुष्णी नदी को रावी नदी बोला जाता है। कुंभा नदी, कुंभा नदी को काबुल नदी बोला जाता है। उसके बाद कुर्म नदी, कुर्म नदी को कुर्रम नदी बोला जाता है। उसके बाद द्रिस्वती नदी, उस घग्गर नदी को बोला जाता है। घग्गर नदी कहाँ दोस्तों बहती है? तो बिहार में बहती है, ठीक है। तो हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता से कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव देखे हैं। यह पार्ट नंबर वन है और पार्ट नंबर टू हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। और दोस्तों इससे पहले बता दें कि हम लोग एन सी आर टी सिक्स का ऑलरेडी एन सी आर टी सिक्स का हिस्ट्री का chapter number one, chapter number two और chapter number three, chapter number four already हम लोग कवर कर चुके हैं और वो भी जारी रहेगा और इसको भी हम लोग कंटिन्यू करेंगे। और हिस्ट्री जैसे ही समाप्त होगा हम लोग आएंगे ज्योग्राफी की ओर। तो जैसे ही समाप्त होता जाएगा ज्योग्राफी, उसके बाद इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, ऐसे हम लोग कवर करते चलेंगे। तो चलिए दोस्तों फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you, thank you so much. और अपना राय ज़रूर कमेंट में कहिएगा, आपका क्या विचार है। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।